नमस्कार दोस्तों, tech scan के एक बिल्कुल नए फ्रेश और एक्साइटिंग एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि रक्षाबंधन के हार्दिक शुभकामनाएं आप सारे लोगों को। आपका ज़िंदगी जो है वो बहुत ही खुशहाली से भरे रहे और बहुत ही अच्छे तरीके से कटे। तो आज के इस वीडियो के अंदर मैं मेनली vodafone idea company के बारे में बताने जा रहा हूँ, क्योंकि आज के डेट के अंदर जहां पर दुनिया फाइव जी का तैयारी कर रहा है, ठीक उसी जगह के अंदर vodafone idea कंपनी को आज के टाइम के अंदर फोर जी के ऊपर कंसंट्रेट करना चाहिए अगर उन्हें मार्केट के अंदर एग्जिस्ट करना है। ऐसा मैं क्यों बता रहा हूँ, vodafone idea कंपनी भी तो एक अच्छे खासे amount of five G spectrum को परचेस किया है। तो अचानक हो क्या गया है जिसके अंदर मैं कह रहा हूँ कि vodafone idea कंपनी को अभी के टाइम के अंदर सिर्फ फोर जी के ऊपर कंसंट्रेट करना चाहिए। आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं और इस वीडियो के अंदर इसके बारे में पूरा डिटेल्स जान लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले अगर मैं vodafone idea कंपनी यानी vi कंपनी की बात करता हूं तो भारत के अंदर थर्ड लार्जेस्ट telecom कंपनी है vodafone idea कंपनी। बहुत ही जबरदस्त service Vodafone Idea company provide करते हैं। अगर मैं ट्राई की रिपोर्ट की बात करता हूं तो सबसे बेटर कॉल क्वालिटी vi देते हैं, सबसे बेटर अपलोडिंग स्पीड vi देते हैं, डाउनलोडिंग स्पीड के मामले में एयरटेल से बेटर प्रोवाइड करते हैं। काफ़ी सारे ऑफर्स जो वो vi कंपनी देते हैं और जो डेटा बेनिफिट देते हैं तो वो बहुत ही ज़बरदस्त है, क्योंकि मैक्सिमम प्लान्स के साथ, मैक्सिमम अनलिमिटेड प्लान्स के साथ आपको दिन के अंदर छः घंटे तो फ्री इंटरनेट दिया जा रहा है। तो वैसे एक टाइम के अंदर Vodafone Idea company five G options के अंदर पार्टिसिपेट किया था और एक अच्छे खासा अमाउंट ऑफ स्पेक्ट्रम भी vodafone idea ने एक्वायर किया है फाइव जी के अंदर। लेकिन आपको पता है vodafone idea अभी के टाइम के अंदर मार्केट के अंदर फोर जी सर्विस प्रोवाइड कर रहा है और बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से प्रोवाइड कर रहा है। लेकिन अगर मैं जियो और एयरटेल से कंपेयर करता हूँ तो vodafone idea का सर्विस कंपेरेटिवली ख़राब है। Vi कंपनी जहां पर सर्विस देते हैं तो बहुत ही ज़बरदस्त देते हैं, लेकिन जहां पर सर्विस नहीं देते उस जगह के अंदर काफ़ी ख़राब परफॉर्मेंस है। तो इसी कारण से लोगों का जो भरोसा है वो vodafone idea कंपनी के ऊपर ज़्यादा नहीं है। उसी के साथ साथ जो फोर जी सर्विस है वो दो हज़ार तीस साल तक रेलेवेंट रहने वाले हैं। ऐसा नहीं है कि फाइव जी आने के बाद लोग फोर जी को भूल जाएंगे, फोर जी सर्विस साइमल्टेनियसली चलते रहेंगे। आप एक बार सोच कर देखिए, नाइनटीन नाइंटी फाइव के अंदर टू जी सर्विस आया था और आज दो हज़ार बाईस साल चल रहा है, अभी भी टू जी सर्विस जो वो बहुत ही बढ़िया तरीके से चल रहा है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो फीचर फोन को यूज़ कर रहे हैं, टू जी फोन को यूज़ कर रहे हैं। तो अभी एक बार सोच के देखिए, मार्केट के अंदर नाइन्टी परसेंट से भी ज़्यादा का स्मार्टफोन जो है वो फोर जी स्मार्टफोन है। तो लोग क्या वो फोर जी स्मार्टफोन को फेंक देंगे? अगर कोई एक पर्टिकुलर बंदा फाइव जी को यूज़ करना चाहे तो वो फोर जी स्मार्टफोन को किसी दूसरे को बेच देंगे, तो जिनको वो बेचेंगे वो तो फोर जी यूज़ करेंगे ना। तो मेनली मार्केट के अंदर जो फोर जी स्मार्टफोन है वो जब तक ना कम होते हैं तब तक फोर जी सर्विस मार्केट के अंदर रेलेवेंट रहने वाले हैं। और ऐसा होते होते दो हज़ार तीस साल से भी ज़्यादा का टाइम लग सकते हैं, तो दो हज़ार तीस साल तक फोर जी सर्विस रेलेवेंट रहने वाले हैं। अभी vi कंपनी के अंदर ज़्यादा पैसे नहीं है, कैश फ्लो बिल्कुल भी नहीं हो रहा है। तो वैसे एक टाइम के अंदर vodafone idea कंपनी को अभी के डेट के अंदर भी फाइव जी के ऊपर ज़्यादा स्ट्रेस नहीं देना चाहिए, क्योंकि आपको पता है चार साल का मॉरिटोरियम एक बार अगर खत्म हो जाते हैं तो उसके बाद vi कंपनी को बहुत सारे पैसे जो वो गवर्नमेंट को देना होगा। बी एस एन एल अपने फोर जी सर्विस को लेकर आ रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, बी एस एन एल का जो फोर जी सर्विस है वो अगर भारत के अंदर लॉन्च हो जाते हैं तो वो डायरेक्टली कम्पीट करेंगे vodafone idea company के साथ, क्योंकि vi company का बहुत सारे कस्टमर्स जो वो बी एस एन एल अपनी ओर खींच लेंगे। हालांकि गवर्नमेंट का एक huge amount of stake V I company के ऊपर है, लेकिन फिर भी बी एस एन एल का फैन बेस एक अलग लेवल का है और जिस प्राइस पॉइंट के अंदर बी एस एन एल company अपने सर्विस को प्रोवाइड कर, अगर इसे मेंटेन वो कर पाते हैं तो डेफिनेटली आने वाले टाइम के अंदर बी एस एन एल एक अनबीटेबल कंपनी बन सकते हैं। और ऐसे एक टाइम के अंदर vodafone idea सबसे बड़ी गलती यहाँ पर करेंगे अगर वो अपने प्लान्स का प्राइस है यहाँ पर कर लेते हैं। ए आर पी यू बढ़ाने के चक्कर में vodafone idea कंपनी अगर अपने प्लान्स का प्राइस है यहाँ पर कर लेते हैं तो कस्टमर बेस काफ़ी ज़्यादा कम हो जाएंगे, तो अल्टीमेटली vi company को काफ़ी लॉसेस का सामना यहाँ पर करना होगा। तो vi company को किसी दूसरे उपाय को यहाँ पर सोचना होगा जिसके अंदर vi company अपने एवरेज रेवेन्यू पर यूजर्स को भी यहाँ पर बढ़ा पाए, लेकिन प्राइस हाइक ज़्यादा ना करे। तो ये चीज़ को अगर vodafone idea कंपनी अच्छे तरीके से मेंटेन कर पाते हैं तो डेफिनेटली आने वाले टाइम के अंदर vodafone idea कंपनी फिर से बाउंस बैक कर सकते हैं। चार साल का उनके पास टाइम है, चार साल के अंदर जो करना है उन्हें यहाँ पर करना होगा। लेकिन मेरा जो पर्सनल ओपिनियन है कि vi company को अभी के डेट के अंदर ही फाइव जी के ऊपर नहीं जाना चाहिए, क्योंकि अगर इंफ्रास्ट्रक्चर उन्हें बनाना है तो काफ़ी ज़्यादा खर्चे यहाँ पर हो जाएंगे। तो अभी के टाइम के अंदर vi company को बहुत ही सोच समझ कर अपने कहीं पर भी अगर वो इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो बहुत ही सोच समझ कर उन्हें इन्वेस्ट यहाँ पर करना चाहिए। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए, कुछ नई जानकारी मिला तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके पास में बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो डेली बेसिस देखने के लिए। Thanks for watching, bye and take care. आपसे फिर से मुलाकात होगी ऐसी कोई नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा।